आज मैं चिकन बनाने वाली हूँ अपने श्टाइल में बारिस में चिकन खाने का मजा ही कुछ और आता है देखिए बारिस में आप लोग इस तरह से चिकन बनाईएगा तो बहुत ही टेश्टी लेगा और बहुत अच्छा लेगा इसलिए मेरा ब्लोक्स पूरा आप ज Vil 개 गाइच में कीस तरह से बनाती हूं मेरे चिकन बच्चा भी मन सिखाते हैं अबरे भी मन सिखाते देखिए मैं यहां पे प्याज कट कर ली हूँ और गरम मसाला मेरिची तेशपता रखें डालने के लिए और में मसाला में सारा कुछ पिस लिए हूँ अद्रक लसून औ और मिर्ची, गरम मसाला, प्याज, यह सब देखिए, हम पीस लिए हैं मिक्सी में, आप जा रहे हैं इधर हम चीकन दोने के लिए बाहर, हम लोग जब भी चीकन बनाते हैं नगाईच तो इसलेपर से पहले चुला को नीचे उतार लेते हैं, इसलेपर नहीं बनाते हैं, और च खाना के लिए लग रखते हैं, क्योंकि कुछ सरदा भी तो होना चाहिएगा, इसलिए, देखिए, मैं बाहर धोड़ी हूँ, इसलिए, दोके उसके बाद नीचे बनाएंगे चिकन, क्योंकि अब सावन भी आ जाएंगे, फिर पूचा भी शुरू हो जाएंगे, जगरनाथ जगरनाथ मेला लगने वाले हैं, जगरनाथ बावा का, तो इसलिए मैं सोच रहें कि अभी खा लें, फिर सावन में आप खा ने सकते हो, फिर सावन के बाद कभी तीज पर जाता है, कभी कोई प्रत, कभी कोई प्रत, उसमें भी ज़्यादा नहीं लोग खा पाते हैं, तो अभी दो-चार दिन आप खा सकते हैं इस तरह से बना के बारिस में बाहर बहुत बारी सोड़ी गाईज अभी थोड़ा सा कम हुआ है सुबह से बहुत ज्यादा और आधा देखिए इसमें मैं तेल गरम हो गया है तो तेल गरम हो गया तेजपत्ता डाल दी गरम असला डाल दी मैं कुछ सुखा गरम असला और कुछ सुखी मीरिच डाल दी इसमें उसके बाद मैं इसमें प्याज डालके मल्दव की 5-7 मिनट तक इसको हम भूझेंगे थोड़ा से प्याज नरम हो जाएगा उसके बाद इसमें हम चिकेन डालेंगे चिकेन डालेंगे चिकेन को आपको 15 मिनट तक हम भूजेंगे ताकि उसमें जो कुछ हारा पंड आता है कुछ मतलब कि दूसरा ही टाइप से लगता है वो खतम हो जाता है तो आज का सुगन्द में आने लगता है मैं इस तरह से बनाती हूँ आप लोग कैसे बनाते हो गाइज कॉमेंट करके जरूर बताईएगा मैं आप लोग कभी वीडियो देखूंगी कि आप लोग कैसे बनाते हो कॉमेंट करके बताईए गाइज मैं इस तरह से बनाती हूँ मुझे इस तरह से बहुत पसंद आता है मैं देखिए हो कि बहुत सारे लोग क्या खड़ते हैं कि एक ही बार प्याज मेरी ची और चिकेन डाल देते हैं उससे ना वह हमको बिल्कुल भी पसंद नहीं आता है थोरा सप्याज को नरम होने दीजिए गाइज उसके बाद चिकेन डाले चिकेन को भी आप 10-15 मिनट तक जरूर भूंजिए बिना मसाला का उसके बाद देखिए मैं मसाला डालूंगी मैं जो गैस का फ्ल जरूंगी और मसाला के साथ भी मैं 10-15 मिनट तक इसको पकाऊंगी आप लोग बने रहे हैं देखिए मसाला में क्या क्या हम डालते हैं और किस तरह से बनाते हैं गाईज समझे देखिए तो इस तरह से आप लोग भी बारिस के मौसम में चिकेन खाईएगा तो बहुत दहीं समझा आएगा और रात में बनाईए सुपर में भी मुझे बहुत टेश्टी लगता इसमें देखिए जो मैं मसाला पिसी थी उसे में डाल दे रही हूं इसको भी मैं करीवन पांच मिनट तक भूंजूंगी इसी तरह से उसके बाद फिर जो मसाला निकाल के रखे हैं उसको डालेंगे वह मसाला जो है आपका लहसून द्रक मेरी चीप याज का पेश्ट है तो पेश्ट थोरा सा मतलब की नरम हो जाता हो भी तब आप डालिए तो आपका हरहिन टाइप से नहीं लगेगा अब इसको हम डाल दिए यह सारे मसाला गरा मसाला मेट मसाला चिकेन मसाला ज आप लोग मेरे आइडियास एक पर जरूर चीकन बनाईएगा मैं इस तरह से बनाती हूं चीकन अगर आप लोग को मेरा वीडियो पसंद आएगा तो जरूर से लाइक किजिएगा सेर कीजिएगा और सस्क्राइब कीजिएगा और नमध भी डाल दे रहा है इसको मैं को कुकर का दकन से मैं इसको नहीं डखोंगी क्योंकि को सीटी थोड़ी लगाना है इसको नॉर्मल धकन से रखते रहे हैं उधर आम रखा हुआ है साइड में तो देखिए इस तरह से यहां पे भूंजा रहा है इसको मैं पीच बीच में धकन को उतार के चलाते रहती हूं दाकि शॉर्Pa लाएय और अवो जयादा है नहीं है डुगल रखांए इसको नॉर्मल भूंजिए positions लगने लगता अ पार्च में दाकि नहीं दाकि शर्टी नहीं जखती लगता है, यह टो से बूंजाते बूंजाते सारे पक्सजाते हैं तो थोड़ा बूंजा हूरी के थ मेरे पास एक बिल्ली है उपहुचाता पर यह समन कर रहा बरतन सब को दोने के लिए चाहते तो छूने लगता है यह कह रहा है यही चीज अब लोग से बात करना चाहता है अगर आप लोग बात करियेगा तो मैं इसको आपके समने केमरा के समने बीठा के बात करेंगी बहुत ही प्यारा बोगता है अब देखिए यह भूजा गया है इसको मैं क्या करेंगे ना कि थोड़ा से निकाल लेंगे खाने के लिए उसके बादी इसमें पानी डालेंगे ग्रेवी बनने के लिए एक्टम सॉप्ट हो जाता तब मुझे अच्छा लगता है थोड़ा टाइट टाइट है अब चिकन ख खाने में अच्छा लगए गाईज तो देखिए देखने में ठीक लगड़ा है ना खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है आप इस तरह से चिकन जरूर बनाईएगा गाईज चिकन और रोटी बना रहे हैं रात कमों समय रात में हम लोग चावल नहीं खाते हैं और बाहर प